भागलपूर के विरिदाश्ट्रम में दिवाली को लेकर घर छोड़ कर आये हुए विरिद जन दिवाली में रौनग बढ़ाने के लिए दिये में रंग भरने का काम कर रहे हैं किसी तरह से घर में परतारित होकर यहां लोग घर छोर कर विरिदाश्रम में रहते हैं और दिवाली के मौके पर दूसरे के घरों में जलने वाले दिये में न सिर्प रौस नहीं हो बलकि यहां देखने में भी खुबसुरत लगे इसको लेकर विरिद में हिलाएं और पूस दिये में रंग भड़ने का काम कर रहे हैं और इसे आकर सक रूप में बनाकर बजार में बेचने की कावायत की भी शुरुबात की गई है इसके लिए एक समाजिक संस्ता के दौरा यहां के विरिद जनों को दिया मुहिया कराया जाता है और यहां लोग दिये में रंग कर देते हैं जिसके बाद संस्ता के द्वारा बजार में इसे बेचने का कारिक किया जा रहा है जिससे विरिद आश्रम में रह रहे हैं विरिद महलाओं को कुछ आर्थिक मदद मिल सके क्या सोच है कि दिपावली में बरेगा पैसा आएगा तो कुछ पैसा हमको अंडिभी मिलेगा घर से क्यों आपाद आगे घर से बाहर आगे बैटा पुत होने भूत धरा दिया बारह जाटा का देके वही से हम इकल गए कि दसमी है जस्वदूर खुला है आज हम दूबिय जाएंगे गंगाजी में रहेंगे ना बैटा पीतो तकलीफ देता था बहुत तकलीफ हम एकदम डर से थर-थर करते थे यह जडरत हो एकदम तकलीफ देता था व एक ठो जह रहाए हमरां बरकी पुतअ बहुत चन्डालीन है वह बहुत हमको बहुत मольता ज जैसे कि आप जानते है कि आप जानते हैं कि हमारे माननिया प्रदान मंत्री की सोच हमेशा से रही है कि हमारे जो निजी उत्पादन है जब आरा छेत्री उत्पादन है उसको प्रात्मिकता देना हम हमेशा से हमारे यही राय कि हम अपने मिट्टी से जुड़े रहे हैं जैसा कि आप जानते कि यहां महिला जो है वो बे सहारा है उन्हें साहएते की जरूरत है साथी साथ इनके जो समय है उसका सही यूटिलाइज करने के लिए और इनको मन लगाने के लिए हमने एक प्रयास किया है ताकि जिस तरह से यहां व्रिधाश्ट्रम के लोग इनके लिए एक सहारा बने हैं मैं भी छोटी सी प्रयास कर रहे हूं प्रदान मंत्री जो हमारे मोधी है उनके ही प्रयास को और अधिक सफल बनाने करें प्रयास है अब हर खबर पर होगी हमारी नजार पल पल पदलती देश और दुनिया की हर खबर पाईए सीधा आपने मोबाई पाई ऐसे ही खबरों के लिए करें सेट 24 लाइव को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिये गए बेल आइकन को भी दबाएं थैंक्यू